नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Dream Winning Guruji 1.0 में। आज हम डिटेल में कवर करेंगे pssc vs mec dream 11 team, dream 11 team of today match trinidad T20 का जो सेकंड फाइनल मुकाबला खेला जाएगा उसके बारे में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम डिटेल में कवर करेंगे कौन सा बैट्समैन, कौन सा ऑलराउंडर और कौन सा बॉलर आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक बनेगी, किन किन प्लेयरों को आप सी और वीसी के रूप में ट्राई करके चल सकते हो, ऐसे कौन से प्लेयर होंगे जो आज के इस मैच में आपके लिए स्मॉल लीग में एक बेस्ट पिक बनेगी और किन किन प्लेयरों को आप मेगा कॉन्टेस्ट जीएल में as a trump card pick use करके चल सकते हो। तो संपूर्ण एनालिसिस मिलेगा आपको इस वीडियो में। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो भी हमारी फाइनल टीम रहेगी, जो फाइनल अपडेट रहेगी वो मिलेगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आफ्टर लाइन अप आने के बाद जो भी हमारी फाइनल स्मॉल लीग और मेगा कॉन्टेस्ट जीएल की टीमें होगी वो भी आपको हमारे इसी टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी। तो टेलीग्राम चैनल आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा गाइस, तो जल्दी से जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अब आते हैं गाइज एनालिसिस सेक्शन में। दोस्तों इस मैच का वेन्यू रहेगा इंटरनेशनल क्रिकेट सेंटर trinidad में यह मुकाबला खेला जाएगा। आज रात आठ बज के तीस मिनट पे मुकाबला स्टार्ट होगा। अगर दोस्तों बात की जाए पिच रिपोर्ट की तो ओवरऑल यहाँ का विकेट है वो एक बैलेंस विकेट एक्सेप्ट किया गया है। इस वेन्यू के फर्स्ट इनिंग के ओवर स्कोर की बात की जाए तो 150 व 160 के अराउंड आप अपना ओवर स्कोर है वो एक्सेप्ट करके चल सकते हो। इसी के अंडर आपको ओवर स्कोर है वो बनता हुआ नजर आ जाएगा। वहीं सीजन के जो लास्ट के दो मुकाबले यहाँ पर खेले गए उनके बारे में बात की जाए तो लास्ट वाले मुकाबले में सीआरयू की टीम ने बैट फर्स्ट करते हुए यहाँ पे छियासी रन बनाए और क्यूपीसीसी की टीम ने वह लक्ष्य काफी आसानी से चेज कर लिया और यह मुकाबला नौ विकेटों से वोन कर लिया। सेकंड लास्ट मुकाबले में देखोगे तो सीएस की टीम ने बैट फर्स्ट करते हुए यहाँ पे एक सौ सत्तावन रन बनाए और पीपीएससी की टीम ने वह लक्ष्य काफी आसानी से चेज कर लिया और यह मुकाबला चार विकेटों से वोन कर लिया। बाकी इस वेन्यू की जो भी फ्रेश पिच रिपोर्ट होगी वो मिल जाएगी आपको हमारे इसी टेलीग्राम चैनल पे, और इस टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो जल्दी से जाके गाइड टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी pssc की पॉसिबल प्लेइंग 11। उससे पहले गाइज अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को एक लाइक कर देना गाइज, केवल 50 लाइक का टारगेट रखा है, I hope आप जल्दी ही कंप्लीट कर दोगे। और हमारी यूट्यूब चैनल पे भी आप पहली बार विजिट कर रहे हो तो यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना, ताकि हम जो भी नेक्स्ट वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन भी आपको सबसे पहले मिल जाए। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी pssc की पॉसिबल प्लेइंग 11। तो इस टीम की तरफ से आपको जैकरी रंगानाथ है वो ओपन कराते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट मैच में देखोगे तो तिरपन रन की काफी लाजवाब इनिंग इन्होंने खेल के दी, आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, तो जरूर से अपनी टीम में आप कवर करके जीएल वगैरह में सीवीसी ट्राई करके चल सकते हो। स्मॉल लीग में भी आपके लिए रंगानाथ है वो एक बढ़िया वीसी की चॉइस रहेगी, तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चलना गाइस। अखिल कलर की बात की जाए तो लास्ट मैच में देखो तो केवल छह रन आए, लेकिन एक हार्ड हिटर प्लेयर है, कभी भी आपको एक बड़ी इनिंग खेल के दे सकती है। अगर pssc का टीम अगर सेकंड इनिंग में बैटिंग करता है तो उस कंडीशन में अखिल कलर को चाहो तो आप जीएल वगैरह में सीवीसी भी ट्राई करके चल सकते हो।
जे कमिंस की बात की जाए तो लास्ट मैच में जीरो रन आए, तीन ओवर की बॉलिंग डाली, एक विकेट निकाल के दिया, आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। अगर pssc का टीम सेकंड इनिंग में बैटिंग करता है तो उस कंडीशन में आप जे कमिंग्स को चाहो तो जीएल वगैरह में जरूर से सीवीसी ट्राई करके चलेना गाइज। वहीं बात की जाए विकास राम प्रसाद की तो लास्ट मैच में तीन रन बैटिंग के साथ किए, चार ओवर की बॉलिंग डाली, दो विकेट निकाल के दिए, इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। वहीं विकास को आप चाहो तो समोली वगैरह में वीसी भी ट्राई करके चल सकते हो। ब्रियान की बात की जाए तो लास्ट मैच में बैटिंग में इकतालीस रन आए, तीन ओवर की बॉलिंग डाली, दो विकेट निकाल के दिए, इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चलना। वहीं चाहो तो आप समोली वगैरह में सीवीसी भी ट्राई करके चल सकते हो। एलेक्स अली ने लास्ट मैच में तेरह रन बनाए, बैटिंग ऑर्डर काफी ज्यादा नीचे रहेगा, उस कंडीशन में एक रिस्की पिक रहेगी। बाकी आप चाहो तो जीएल वगैरह में जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। आंद्रे मोहम्मद की बात की जाए तो लास्ट मैच में नौ रन बैटिंग के साथ किए, चार ओवर की कंप्लीट बॉलिंग डाली, एक विकेट निकाल के दिए, इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चलना। टिसन रूप राम रूप की बात की जाए तो लास्ट मैच में छह रन बैटिंग के साथ दो ओवर की बॉलिंग डाली, सफलता नहीं मिली, रिस्की पिक रही। बाकी आप जीएल वगैरह में जरूर से ट्राई करके चला। कैल्विन विलियमसन की बात की जाए तो बैटिंग ऑर्डर काफी ज्यादा नीचे रहेगा, हालांकि लास्ट मैच में नौ रन आए तो उस कंडीशन में एक रिस्की पिक रहेगी। बाकी आप जीएल वगैरह में जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। वहीं बात की जाए पी सिनान की तो इनका लास्ट मैच में देखो तो तीन ओवर की बॉलिंग डाली, एक विकेट निकाल के दिया, तो कुल मिला के एक ओवरेज सी पिक रहेगी, चाहो तो अपनी टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हो। वहीं बात की जाए सी राम रूप की तो इन्होंने लास्ट मैच में एक ओवर की बॉलिंग डाली, सफलता नहीं मिली, बैटिंग ऑर्डर भी काफी ज्यादा नीचे रहेगा, उस कंडीशन में एक रिस्की पिक रहेगी। बाकी आप चाहो तो जीएल वगैरह में जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। pssc की बेंचेस से जो भी अपडेट आएगी वो मिल जाएगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो जल्दी से जाके गाइस टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना। अगर गाइज आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को एक लाइक कर दो गाइज, केवल पचास लाइक का टारगेट है, I hope आप जल्दी ही कंप्लीट कर दोगे। साथ साथ जो भी हमारी फाइनल टीम रहेगी, जो फाइनल अपडेट रहेगी वो मिल जाएगी आपको टेलीग्राम चैनल पे, तो टेलीग्राम चैनल आपके लिए के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो जल्दी से जाके ज्वाइन कर लेना। अब बात कर लेते हैं क्या रहेगी mec की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन। तो इस टीम की तरफ से आपको मारियो बेलकैन है वो ओपन कराते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट मैच में देखो तो केवल दो रन बनाए के दिए, लेकिन एक हार्ड हिटर प्लेयर है, कभी भी आपको एक बड़ी इनिंग खेल के दे सकते हैं। अगर mec का टीम सेकंड इनिंग में बैटिंग करता है तो उस कंडीशन में आप मारियो बेलकॉन को चाहो तो जीएल वगैरह में जरूर से सीवीसी ट्राई करके चल सकते हो। वहीं बात की जाए रोनाल्डो सेमी की तो लास्ट मैच में तैंतीस रन आए, ओवरेज पिक आपके लिए रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। आई क्रैक की बात की जाए तो इन्होंने भी लास्ट मैच में तैंतीस रन आए, दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है, तो जरूर से अपनी टीम में आप कवर करके चल लेना गाइज। फ्रैंकलिन राउ रोस की बात की जाए तो लास्ट मैच में बत्तीस रन बैटिंग के साथ किए, चार ओवर की कंप्लीट बॉलिंग डाली, तीन विकेट निकाल के दिए, इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। वहीं फ्रैंकलिन रोसो को आप चाहो तो जीएल और एसमोली की दोनों टीमों में आप सीवीसी ट्राई करके चल सकते हो। वहीं बात की जाए सचिन बाल राम की तो राम लास्ट मैच में अपना खाता भी नहीं खोल पाए थे, लेकिन बाकी आप चाहो तो जीएल वगैरह में आप जरूर से सिन बल्लीराम को ट्राई करके चल सकते हो। केवन चार्ल्स की बात की जाए तो लास्ट मैच में बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अपना खाता नहीं खोल पाए, दो ओवर की बॉलिंग डाली, सफलता नहीं मिली, रिस्की पिक रहेगी। बाकी आप चाहो तो जीएल वगैरह में जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। मैं बात की जाए सैमुअल फेलिक्स की तो लास्ट मैच में देखो तो तेरह रन बैटिंग के साथ नाबाद किए, लेकिन बैटिंग ऑर्डर नीचे रहेगा, उस कंडीशन में एक रिस्की पिक रहेगी। बाकी आप चाहो तो जीएल वगैरह में जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। कैल्ड्रिक गोरियल की बात की जाए तो लास्ट मैच में चार ओवर की बॉलिंग डाली, सफलता एक मिली, इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। एंथोनी की बात की जाए तो लास्ट मैच में दो ओवर की बॉलिंग में दो विकेट निकाल के दिए, इंपॉर्टेंट पिक रहेगी आपके लिए, तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। वहीं टी जादू की बात की जाए तो लास्ट मैच में चार ओवर की बॉलिंग डाली, सफलता नहीं मिली, लेकिन जीएल में इंपॉर्टेंट एवं ट्रंप कार्ड पिक रहेगी, अच्छे खासी विकेट टेकर, हालांकि लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला, लेकिन आप जीएल वगैरह में जरूर से अपनी टीम में ट्राई करके चला। के टीटो की बात की जाए तो लास्ट मैच में चार ओवर की बॉलिंग में एक विकेट निकाल के दिया, एक और इसी पिक रहेगी, चाहो तो अपनी टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हो। वही एमईसी की बेंचेज से जो भी अपडेट आएगी वो मिल जाएगी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर, और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो जल्दी से जाके गाइस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना। ये तो हो गया गाइस दोनों टीमों का स्टेट वाइज एनालिसिस। अब बात कर लेते हैं प्लेयर वाइज एनालिसिस और क्या रहेगी आज की हमारी ड्रीम इलेवन की टीम गाइस। सबसे पहले बात कर लेते हैं गाइज विकेट कीपिंग सेक्शन में अखिल क्लर्क हो गया, आपको ओपन कराते हुए नजर आ जाएंगे, आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला गाइज। वहीं सी विलियम्स की बात की जाए तो लास्ट मैच में इनका प्रदर्शन काफी लाजवाब रहा था, तो इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, चाहो तो अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो, लेकिन थोड़ा सा बैटिंग ऑर्डर नीचे रहेगा, उस कंडीशन में आप चाहो तो जीएल वगैरह में जरूर से ट्राई करके चल सकते हो। एस फिलिक्स की बात की जाए तो एक और इसी पिक रहेगी, चाहो तो अपनी टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हो, बाकी आप जीएल वगैरह में जरूर से ट्राई करके चला। एम बेलकॉन आपको ओपन कराते हुए नजर आ जाएंगे, आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। आइक रहेगा आपके लिए एक और इसी पिक रहेगी, चाहो तो अपनी टीम में आप कवर करके चल सकते हो, बाकी जीएल वगैरह में जरूर से ट्राई करके चला। वहीं स्मॉली वगैरह में भी अपनी टीम में कवर करके चलाऊं। जैकरीन रंगानाथ की बात की जाए तो ये भी आपको ओपन कराते हुए नजर आ जाएंगे। लास्ट मैच में देखो तो तिरपन रन की काफी लाजवाब इनिंग खेली, इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। वहीं pssc की टीम अगर सेकंड इनिंग में बैटिंग करता है उस कंडीशन में आप रंगानाथ को चाहो तो जीएल वगैरह में सीवीसी भी ट्राई करके चल सकते हो। ए अली आपके लिए एक और इसी पिक रहेगी, चाहो तो अपनी टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हो। ए मोहम्मद हो गया और एस बलीराम हो गया, उन दोनों प्लेयरों को आप चाहो तो जीएल वगैरह में ट्राई करके चल सकते हो। आर सेमी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, तो अपनी टीम में आप जरूर से कवर करके चला। वहीं आप चाहो तो जीएल वगैरह में सीवीसी भी ट्राई करके चल सकते हो गाइज। वहीं बात की जाए बात की जाए ऑलराउंडर सेक्शन में तो फ्रैंकलिन रोसो आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी, तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। वहीं गाइज देखो तो आपके लिए एक सेफ सीवीसी की चॉइस रहने वाली है, तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। विकास राम प्रसाद की बात की जाए तो इस मैच में जीएल में एक ट्रंप कार्ड पिक रहेगी, तो विकास राम प्रसाद को आप चाहो तो जीएल वगैरह में सीवीसी भी ट्राई करके चल सकते हो। वहीं बात की जाए ब्रायन रामदुन की तो लास्ट मैच में इनका भी प्रदर्शन काफी लाजवाब रहा था, तो इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। वहीं समोली वगैरह में भी आपके लिए एक सेफ सीवीसी की चॉइस रहेगी। जे कमिंस को चाहो तो आप जीएल वगैरह में ट्राई करके चल सकते हो। ए सटराज की बात की जाए तो आपके लिए एक और इसी पिक रहेगी, चाहो तो अपनी टीम में आप जरूर से कवर करके चल सकते हो, बाकी जीएल वगैरह में जरूर से ट्राई करके चलना। के चार्ल्स है, एक रिस्की पिक आपके लिए रहेगी, जीएल वगैरह में आप ट्राई करके चल सकते हो। बाकी आप समोली वगैरह में काफ़ी आसानी से ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में बात की जाए तो के टीटो आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेगी। लास्ट मैच में देखो तो चार ओवर की कंप्लीट बॉलिंग डाल के दी, एक विकेट निकाल के दिया, तो इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है, जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। टी राम रूप की बात की जाए तो एक ओवर सी पिक रहेगी, चाहो तो अपनी टीम में कवर करके चल सकते हो। बाकी आप जीएल वगैरह में जरूर से ट्राई करके चला। पी सिमरान की बात की जाए तो इंपॉर्टेंट एवं ट्रंप कार्ड पिक आपके लिए इस मैच में रहने वाली है, तो जीएल वगैरह में जरूर से ट्राई करके चला। सी राम रूप की बात की जाए तो इनका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी ज़्यादा नीचे रहेगा, सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। वहीं बात की जाए सी गोर्गी की तो इंपॉर्टेंट पिक आपके लिए रहेगी, तो जरूर से अपनी टीम में कवर करके चला। टी जादू की बात की जाए तो इनका बैटिंग ऑर्डर काफ़ी ज़्यादा नीचे रहेगा, बॉलिंग ऑर्डर भी इनका कन्फर्म नहीं रहेगा, उस कंडीशन में आप सीधा सीधा आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए उससे पहले गाइज अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो गाइज जल्दी से जाके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। जो फाइनल टीम रहेगी, जो फाइनल अपडेट रहेगी वो आपको यहीं पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी, तो इंपॉर्टेंट रहेगा गाइज आपके लिए, तो जल्दी से जाके ज्वाइन कर लेना। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात की जाए तो कैप्टन फिलहाल के लिए देखो तो फ्रैंकलिन रोसो को मैं अपनी टीम में कैप्टन ट्राई करके चला हूं, वहीं जैकलिन रंगानाथ को मैं अपनी टीम में वाइस कैप्टन ट्राई करके चल रहा हूं। वहीं साथ साथ आप देखोगे तो एम बेलकेन है वो आपके लिए इस मैच में जीएल में एक ट्रंप कार्ड पिक रहेगी, सीवीसी जरूर से ट्राई करके चला। विकास राम प्रसाद को भी आप जीएल वगैरह में सीवीसी ट्राई करके चल सकते हो। ब्रायन ब्रंद्रम की बात की जाए तो इन ये भी आपके लिए एक सेफ सीवीसी की चॉइस रहेगी, चाहो तो अपनी टीम में आप जरूर से ट्राई करके चल सकते हो गाइज। टीम प्रीव्यू की बात की जाए तो गाइज देखो तो ये हमारी फाइनल टीम नहीं है, ओनली एक डेमो टीम है। जो फाइनल टीम है वो हाफ टॉस के बाद आपको टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड करवा दी जाएगी और टेलीग्राम चैनल के दो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो जल्दी से जाके गाइज टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। अगर आपको स्टेट एनालिसिस अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर देना गाइज। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।